गुड इबनिंग दोस्तों इमान वैल एजुकेशनल क्लासेस यूटुब चैनल को ज़ादा से ज़ादा लोग सब्क्राइब करें लाइक करें कमेंड करें और हर सोसल मेडिया की गुरूप में इस यूटुब के इस यूटुब चैनल के लिंक को सेयर करें ताकि मैं कोई कि पिसन पोचे मैं आज मोटिवेशनल स्पीच बता रहा हूं कि कि अगर बना हो तो बास बना लेकिन कभी दोता मन पूलता तो बहुत है लेकिन जाना हो चाहे तक बोड़ नहीं सकता है पास बोलता बहुत काम है लेकिन सबसे उचाए पर उड़ता है और बाकी बंच्चों का राजा होता है इस आज मैं आपको पांच इसे पॉइंट्स बताऊंगा जो कि हर इसंद को पास से सीखना चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ लगनिग है इन पांच परिंट्स में पहला लेसे इकल फ्लाइए अलोर बास अकेले उड़ता है और बाकी बंच्चों की मुकाबने सबसे उचाए पर उड़ता है बास अकेले उड़ेगा लेकिन कभी भी चिडियाप और छोटे बंच्चियों सा दूसरा लेसे बास का विजन बहुत जादा क्लियर होता है और बहुत जादा स्टोंग होता है बाद अपने शिकाल को पांच किलिमिटर दूर से ही देख लेता है और जब एक बाक सबना लक्षित दिख जाता है तो उसके बाद जाहे रास्त में कितनी भी मुश्किली क्यों अपने पास्त की जगाए तुमारे पास्त में उसे बढ़तेमान में जगाए तुमारे अगर तुमारे पास्त में जगाए रुपर दुम्हारे पास्त तुम्हें अभी प्रसेट में नहीं रहें एगा, पास्त में तुम्हारे अचत में सब कितना भी बरा प्योर्ट हो, वह सब जयाने वह सब थोड़ से मढ़ चुके और ऑज दाए जब आजी तुम Dalet टुन आते हैं तो पास्त बहुत ज़ित गए लेकिन पास को बड़ाम जब देज हवाई चलती तो पाज उन हवाओं के सारे उड़ेज से उपर के और उड़ते उड़ते हैं और उड़ते इतना उच्छाता है कि बादों से वी उपर पहुँचाता है और इससे भी बहुत बड़ी सीख मिलती है कि मुसीवत में मज़ा और नेपुलीन हीलिक पर खाता थी हार बड़ी चुनुती अपने साथ में एक बहुत बढ़ा हुटा